हेलो बच्चों, एक बार फिर मैं alok कुमार आप सभी का Alok Physics Class में स्वागत करता हूं। जैसा कि हम लोगों ने पिछले class में बच्चों 12th का अध्याय को शुरुआत किया था और उससे संबंधित विद्युत है ना स्थिरवैद्युतिकी के विषय में हम लोगों ने अध्याय है ना पढ़ना चालू किया था बच्चों। तो चलिए आज हम लोग उसी class को आगे बढ़ाएंगे बच्चों और हम लोग जानने का प्रयास करेंगे कि आज कुलम्ब का नियम क्या होता है। इससे पिछले वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को अच्छी तरह से बताया था बच्चों है ना कि किसी पदार्थ में आवेश कैसे उत्पन्न किया जाता है, है कि नहीं, जिसमें बहुत प्रकार की विधियां थी, जैसे चालन विधि क्या था, प्रेरण विधि क्या था, घर्षण द्वारा आवेशन क्या था। तो इन सभी टॉपिक्स में हम लोग अध्ययन करने के बाद आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कुलम्ब का नियम, है ना। तो कुलम्ब का नियम जो है स्थिरवैद्युतिकी से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण नियम है, है कि नहीं। बिना इसके है ना स्थिरवैद्युतिकी में किसी प्रकार का कोई नियम का प्रतिपादन नहीं किया जा सकता। जितनी भी तरह की सिद्धांत दी जाती है सभी कुलम्ब के नियम पर ही आधारित होते हैं, इसलिए बच्चों को चाहिए कि ये नियम को अच्छी तरह से समझें। तो सबसे पहले आज आप लोग कुलम्ब के नियम को ही समझेंगे बच्चों। तो सबसे पहले एक बात आप लोग जरूरी चीज़ जानिए, जो चीज़ मैं कहूँगा कि सबसे पहला बात यहाँ पर यह होता है बच्चों कि दो समान आवेश जो होता है, जैसे कि मान लेता हूँ कि यहाँ पर मेरा कोई पॉजिटिव चार्ज है, है कि नहीं, पॉजिटिव चार्ज है और ये भी पॉजिटिव चार्ज है, तो दोनों पॉजिटिव चार्ज के बीच में जो बल लगता है, है ना, उसको हम लोग क्या कहते हैं, प्रतिकर्षण बल। दोनों समान आवेशों के बीच में, चाहे वो पॉजिटिव दो पॉजिटिव चार्ज हो, चाहे वो दो नेगेटिव चार्ज हो, ठीक है ना, तो दोनों ही समान आवेशों के बीच में हमेशा प्रतिकर्षण बल काम करता है। और एक पॉजिटिव चार्ज है और एक नेगेटिव चार्ज है, धनावेश है और एक ऋण आवेश है, तो उनके बीच में आकर्षण बल काम करता है। कुलम्ब ने बताया था कि इन बल का परिमाण क्या होता है, है कि नहीं, मात्रा को कैसे मापा जाएगा, है ना। तो उसने बताया था 1785 ईस्वी में। है। तो यहाँ पर मैं यहाँ लिख देना चाहता हूँ कि देखिए दो समान आवेशों के बीच, बात को समझिएगा कि दो समान आवेशों के बीच, ठीक है, दो समान आवेशों के बीच, दो समान आवेशों के बीच प्रतिकर्षण, दो समान आवेशों के बीच प्रतिकर्षण तथा असमान आवेशों के बीच, मतलब विपरीत आवेशों के बीच में, है कि नहीं, असमान आवेशों के बीच, दो असमान आवेशों के बीच, असमान आवेशों के बीच आकर्षण बल काम करता है। कौन बल काम करता है? आकर्षण बल काम करता है, ठीक है ना, आकर्षण बल काम करता है। देखिए कुलम्ब ने क्या किया था, कुलम्ब ने, है ना, कुलम्ब ने इस बल का, कुलम्ब ने इस बल का परिमाण, का परिमाण को मापा था, को मापा था। कुलम्ब ने इस बल के परिमाण को मापा था, है कि नहीं, परिमाण को मापा था, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जिसे कुलम्ब का नियम कहते हैं, जिसे कुलम्ब का नियम कहते हैं, कुलम्ब का नियम कहते हैं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, कुलम्ब का नियम कहते हैं। कुलम्ब ने, इस बात को भी यहाँ पे देख लीजिए कि कुलम्ब ने यह नियम, ठीक है, कुलम्ब ने यह नियम 1785 ईस्वी में, 1785 ईस्वी में प्रतिपादित किया था, प्रतिपादित किया था, 1785 ईस्वी में प्रतिपादित किया था। तो कुलम्ब का नियम है क्या, पहले इसको आप लोग समझ जाइए। मान लेते हैं कि मेरे पास दो आवेश है बच्चों, देखिए ये एक प्लस क्यू आवेश है, ठीक है, और यहाँ पर भी मान लेते हैं कि ये क्यू वन आवेश है और यहाँ पर ये प्लस क्यू टू आवेश है। यहाँ कौन सा आवेश है, प्लस क्यू टू आवेश, ये क्यू वन आवेश है और ये क्यू टू आवेश है। तो दो, दोनों आवेशों के बीच की दूरी कितनी है, आर है। बात समझ में आ गया, दोनों आवेशों के बीच की दूरी आर है। तो कुलम्ब ने कहा था कि दोनों आवेशों के बीच में जो भी बल लगेगा, चाहे आकर्षण चाहे प्रतिकर्षण, तो लगने वाला बल का परिमाण दोनों आवेशों के गुणनफल के, है ना, दोनों आवेशों के परिमाण के गुणनफल के समानुपाती तथा दोनों के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, है कि नहीं। ठीक उसी प्रकार जैसे आप लोग गुरुत्वाकर्षण का नियम एलेवेंथ class में पढ़े थे, ठीक वही परिभाषा यहाँ पर ही है, लेकिन गुरुत्वाकर्षण जो है द्रव्यमान से संबंधित होता है, कुलम्ब का नियम यहाँ पर आवेश से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे, देखिए इस नियम के अनुसार, बात को समझिएगा कि इस नियम के अनुसार, है कि नहीं, इस नियम के अनुसार दो आवेशों के बीच, है कि नहीं, दो आवेशों के बीच, इस नियम के अनुसार कि दो आवेशों के बीच लगने वाला बल, दो आवेशों के बीच लगने वाला बल दोनों आवेशों के, दोनों आवेशों के, दोनों आवेशों के परिमाण, है कि नहीं, परिमाण के गुणनफल, दोनों आवेशों के परिमाण के गुणनफल के समानुपाती, दोनों आवेशों के परिमाण के गुणनफल के समानुपाती तथा दोनों के बीच की दूरी, तथा दोनों के बीच की दूरी, दोनों के बीच की दूरी के वर्ग के, वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो इसे को, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, कुलम्ब का नियम कहते हैं, है कि नहीं। अब यहाँ थोड़ा सा बात को समझिए कि माना चित्र में जो चीज़ मैंने कहा किया है उसको लिख करके बताता हूँ कि माना देखिए Q1 तथा Q1 तथा Q2 आवेश, है कि नहीं, Q1 तथा Q2 आवेश या आवेशों, आवेशों को आर दूरी से, आवेशों को आर दूरी से पृथक रखा गया है, आर दूरी से पृथक रखा गया है, आर दूरी से पृथक रखा गया है, ठीक है। तो दोनों आवेशों के बीच लगने वाला बल क्या होगा, देखिए दोनों आवेशों के बीच, दोनों आवेशों के बीच लगने वाला बल, दोनों आवेशों के बीच लगने वाला बल क्या होगा, तो बल जो होगा वो सबसे पहला बल हमने बताया था कि दोनों आवेशों के परिमाण के गुणनफल के समानुपाती होता है, तो F समानुपाती होता है Q1 one into Q two, ठीक है। अब दूसरा कहता है कि दोनों आवेशों के बीच में लगने वाला बल दोनों के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। तो F समानुपाती हो जाएगा वन बाय are square, इसको हम लोग कहते हैं व्युत्क्रमानुपाती, वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो दोनों को जब हम लोग मिलाएंगे बच्चों, तो लिखेंगे दोनों को मिलाने पर, ठीक है, दोनों को मिलाने पर, दोनों को मिलाने पर, या एक साथ लिखेंगे दोनों को मिलाने पर, तो क्या प्राप्त होगा, देखिए F समानुपाती हो जाएगा Q one into Q two by R square. यदि हम लोग समानुपाती को तोड़ेंगे बच्चों तो एक नियतांक हम लोग देते हैं, है कि नहीं, वो नियतांक क्या होता है, के, ठीक है, K Q one into Q two by R square. तो देखिए के का मान जो है, जहाँ के एक समानुपाती नियतांक है, जहाँ के एक समानुपाती नियतांक है, जहाँ के एक समानुपाती नियतांक है, ठीक है, जहाँ के एक समानुपाती नियतांक है जो किस पर निर्भर करता है, जो माध्यम पर निर्भर करता है, ठीक है, जो माध्यम पर निर्भर करता है, है कि नहीं, जो माध्यम। और इसका मान कितना होता है, इसका मान देखिए, इसका मान मतलब K is equal to one by four pi epsilon naught होता है। इसका नाम होता है एक्साइलम जीरो भी कह सकते हैं या एक्साइलम नॉट भी होता है, है कि नहीं, एक्साइलम नॉट होता है। जहाँ एक्साइलम नॉट जो कहा जाता है, देखिए जहाँ एक्साइलम नॉट इसको क्या कहा जाता है, निर्वात, देखिए निर्वात या हवा का, हवा का विद्युतशीलता कहा जाता है, है कि नहीं, विद्युतशीलता कहा जाता है, इसको हम लोग विद्युतशीलता कहते हैं, विद्युतशीलता कहते हैं। बात समझ में आ गया। अब one by four pi epsilon naught जो होता है इसका वैल्यू कितना होता है, अर्थात के का जो वैल्यू होता है वो nine into ten to the power nine, ठीक है ना, nine into ten to the power nine newton metre square, newton metre square per coulomb square होता है। बात समझ में आ गया। सिर्फ किसका मान, के का मान, मतलब one by four pi epsilon naught का मान होता है। लेकिन जहां एक्साइलम नॉट का यदि हम लोग बात करेंगे, जहां एक्साइलम नॉट जिसको हम लोग क्या कहा जाता है, हवा या निर्वात की विद्युतशीलता कहते हैं, इसका मान जो होता है वो eight point eight five four into ten to the power minus twelve होता है, ten to the power minus twelve होता है। और साथ में इसका जो मात्रक होता है वो होता है कुलम्ब स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर होता है। बात को समझिएगा, इसका मान इतना होता है। के का मान होता है nine into ten to the power nine newton metre square per coulomb square, और एक्साइलम नॉट का जो मान होता है वो eight point eight five four into ten to the power minus twelve है कि नहीं, कुलम्ब स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर होता है। इस बात को याद रखना है आप लोग। आप लोग यदि, यदि ये के का मान को यदि यहाँ पे रख दिया जाए तो क्या हमको एक्सप्रेशन जो प्राप्त होता है वो इस प्रकार होता है कि F is equal to one by four pi epsilon naught Q one into Q two by R square. तो ये सूत्र मिला। तो इस सूत्र से हमको पता चल रहा है बच्चों कि आ दोनों आवेश कहाँ पर स्थित है। दोनों आवेश या तो निर्वात में स्थित है या तो हवा में स्थित है। या यहाँ पे लिख देता हूँ कि यह समीकरण, यह समीकरण दो आवेशों के बीच है कि नहीं, दो आवेशों के बीच, यह समीकरण दो आवेशों के बीच लगने वाला है कि नहीं, लगने वाला कुलम्ब बल को, लगने वाला कुलम्ब बल को है कि नहीं, कुलम्ब बल को सूचित करता है, कुलम्ब बल को प्रदर्शित करता है या सूचित करता है। जब, जब दोनों आवेश, देखिएगा यहाँ पर कि जब दोनों आवेश हवा या निर्वात में स्थित हो, हवा या निर्वात में स्थित है, निर्वात में स्थित है, हवा या निर्वात में स्थित है बच्चों। तो ये बातें आप लोगों को समझ में आ गई होगी कि दो आवेशों के बीच में जो बल लगता है उसको हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है।
अब यहाँ पर एक बात आप लोगों को समझने का प्रयास करिएगा कि यदि इसी आवेश को उठा करके यदि किसी माध्यम में रख दिया जाए, माध्यम का मतलब क्या होता है बच्चों, जैसे कि दोनों आवेश को यदि पानी में रख दिया जाए या फिर गर्म हवा में रख दिया जाए, है कि नहीं, या फिर किसी है ना पदार्थ के अंदर रख दिया जाए तो क्या होता है, है ना, तो बल का मान किस प्रकार परिवर्तित होता है। तो यहाँ पर वही बात लिखेंगे कि जब दो, जब दोनों आवेशों को, है ना, जब दोनों आवेशों को, सॉरी, जब दोनों आवेशों को, आवेशों को किसी माध्यम में रखा जाए, किसी, जब दोनों आवेशों को किसी माध्यम में रखा जाता है, जब दोनों आवेशों को किसी माध्यम में रखा जाता है तो क्या होगा, है कि नहीं। तो उसका व्यंजक जो होता है बच्चों वो कुछ इस प्रकार परिवर्तित हो जाता है कि देखिए एफ इज इक्वल टू हो जाता है one by four pi epsilon naught, यहाँ पर हो जाएगा Q one into Q two, sorry epsilon naught के साथ साथ यहाँ पर एक्साइलम आर का भी हम लोगों को प्रयोग करना पड़ता है, और नीचे में हो जाएगा बटा आर स्क्वायर. बात समझ में आ गया। तो ये जो समीकरण आप देख पा रहे हैं कि ये समीकरण तब हमको प्राप्त होता है कि जब, है कि नहीं, दोनों आवेशों को किसी माध्यम में रखा गया है। तो माध्यम का उदाहरण मैंने आप लोगों को बताया, लेकिन आप लोग यहाँ पे पूछेंगे कि एक्साइलम आर का मान क्या होता है, कि एक्साइलम आर होता क्या है, तो इसको यहाँ पे लिख देते हैं, जहाँ एक्साइलम आर जो है वो क्या है कि किसी माध्यम का, है कि नहीं, इसको कहा जाता है कि किसी माध्यम का, किसी माध्यम का इसको कहा जाता है सापेक्ष, है कि नहीं, किसी माध्यम का सापेक्ष, सापेक्ष विद्युतशीलता कहा जाता है, सापेक्ष विद्युतशीलता कहते हैं, किसी माध्यम का सापेक्ष विद्युतशीलता कहते हैं, ठीक है, सापेक्ष विद्युतशीलता हम लोग कहते हैं। तो एक्साइलम जो हम आपका ऊपर में लिखे थे ना बच्चों कि यहाँ एक्साइलम नॉट निर्वात या हवा का विद्युतशीलता कहते हैं, तो इसको आप लोग एक तरह से इस तरह भी कह सकते हैं कि एक्साइलम नॉट निर्वात या हवा का निरपेक्ष विद्युतशीलता होता है, मतलब बिना तुलना किए ये निर्वात या निर्वात तथा हवा की विद्युतशीलता के मान को बतलाता है, है कि नहीं, बिना तुलना किए। लेकिन यह सापेक्ष का मतलब आप लोग समझ पा रहे होंगे कि सापेक्ष क्या हम लोग वर्ड का इस्तेमाल तभी करते हैं कि जब, है कि नहीं, किसी का तुलना दूसरे के साथ किया जाता है, सापेक्ष होता है, ठीक है ना। तो हम लोग यहाँ पर एक्साइलम आर की तुलना किसके साथ कर रहे हैं, निर्वात तथा हवा के साथ, इसीलिए यहाँ पर सापेक्ष विद्युतशीलता का हम लोग प्रयोग किए। लेकिन फिर समीकरण को हम लोग इस प्रकार परिवर्तित कर सकते हैं कि F is equal to one by four pi epsilon, है ना, यहाँ पे एक्साइलम नॉट और एक्साइलम के बदले हम लोग सिर्फ एक्साइलम का प्रयोग करेंगे, एक्साइलम, सिर्फ एक्साइलम लिखेंगे, ना एक्साइलम नॉट ना एक्साइलम आर. तो यहाँ पर ये एक्साइलम है क्या, एक्साइलम नॉट और एक्साइलम आर के बदले लिखा गया है, है कि नहीं। तो यहाँ पर कितना हो गया, देखिए Q one into Q two by यहाँ पर हो गया आर स्क्वायर. जहाँ एक्साइलम क्या है, जहाँ एक्साइलम को हम लोग क्या लिखें, एक्साइलम नॉट और एक्साइलम आर, इसको हम लोग क्या कहते हैं, माध्यम, है कि नहीं, माध्यम का निरपेक्ष विद्युतशीलता हम लोग कहते हैं, माध्यम का निरपेक्ष विद्युतशीलता कहा जाता है, माध्यम का निरपेक्ष विद्युतशीलता कहते हैं, माध्यम का निरपेक्ष विद्युतशीलता इसको कहा जाता है। तो ये समीकरण हमको प्राप्त होता है बच्चों। तो इसमें आप लोगों को समझने वाली कोई बात नहीं है, है कि नहीं। तो अब यहाँ पर देखिए ये माध्यम में रखा गया था, इसलिए हम लोग यहाँ एफ एम का भी प्रयोग कर सकते हैं। एफ एम का मतलब है कि फोर्स इन मीडियम, है कि नहीं, एफ एम। और ये क्या था कि निर्वात वाला फोर्स है कि निर्वात और हवा में रखा गया था। तो आप यदि कहेंगे कि सर हम लोग एक्साइलम आर की परिभाषा कैसे दिया जाएगा, तो हम लोग क्या करेंगे, इस दोनों को हम लोग क्या करते हैं, डिवाइड कर देते हैं, है कि नहीं।
अब यहाँ पे लिखेंगे कि देखिए कि निरपेक्ष विद्युतशीलता की परिभाषा, यहाँ पे बात समझिएगा कि निरपेक्ष विद्युतशीलता की परिभाषा क्या होती है। निरपेक्ष विद्युतशीलता की परिभाषा है कि नहीं, निरपेक्ष विद्युतशीलता की परिभाषा, सबका परिभाषा हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, निरपेक्ष विद्युतशीलता की परिभाषा। तो निरपेक्ष विद्युतशीलता का मतलब क्या हो गया कि एक्साइलम की परिभाषा, एक्साइलम की परिभाषा हम लोगों को देना है। तो एक्साइलम की परिभाषा देने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इस दोनों को हम लोगों को डिवाइड करना होगा। तो हम लोग डिवाइड करते हैं, ठीक है ना, हम ऊपर में हम आपका दिखा देते हैं। तो यहाँ पे देखिए एफ बटा एफ एम कर देते हैं, ठीक है ना, एफ बटा एफ एम करेंगे, एफ बटा एफ एम यहाँ पर हम लोग करेंगे। तो एफ बटा एफ एम करने से हम लोगों को क्या प्राप्त होगा, है कि नहीं। तो एफ, एफ का मान यहाँ पर लिखेंगे, देखिए क्या हो जाएगा, one by four pi epsilon naught, यहाँ पर हो गया Q one into Q two by, ये हो गया आर स्क्वायर, और नीचे में क्या है कि one by four pi epsilon के बदले हम लोग क्या लिखेंगे, epsilon naught epsilon R, epsilon naught यहाँ पर हो गया एक्साइलम आर, ये हो गया Q one into Q two by R square. कौन कौन सा टर्म कटेगा, Q one into Q two by R square, यहाँ से भी Q one into Q two by R cancel हो गया। तो यहाँ से जो हम लोगों को समीकरण प्राप्त हो रहा है कि देखिए फोर पाई फोर पाई यहाँ से भी कट जाएगा, तो यहाँ से जो समीकरण प्राप्त हुआ वो क्या मिला कि वन बाई एक्साइलम नॉट, यहाँ पर भी है one by epsilon naught epsilon R, ठीक है ना। तो नीचे वाला टर्म को ऊपर ले जाइए, तो ये हो गया एक्साइलम नॉट एक्साइलम आर, और यहाँ पर हो गया एक्साइलम नॉट, तो एक्साइलम नॉट एक्साइलम नॉट कट गया, ये हो गया एक्साइलम आर. तो एक्साइलम आर जो है उसको हम लोग क्या कहते हैं, ये क्या है, माध्यम का सापेक्ष विद्युतशीलता है, माध्यम का सापेक्ष विद्युतशीलता, इसको हम लोग कहते हैं माध्यम का सापेक्ष विद्युतशीलता है, माध्यम का सापेक्ष विद्युतशीलता है, है कि नहीं, शीलता। तो इसकी परिभाषा हम लोग कैसे देंगे, देखें एक्साइलम आर का वैल्यू क्या हो गया, M F by F M हो गया, मतलब निर्वात या हवा में रखे दो आवेशों के बीच लगने वाला बल, है ना, तथा माध्यम में रखे, है ना, आवेशों के बीच लगने वाले बल के अनुपात को हम लोग माध्यम का सापेक्ष विद्युतशीलता कहते हैं। तो हम लोग क्या लिखें, देखिए निर्वात या हवा में, यहाँ देखिएगा निर्वात या हवा में, निर्वात या हवा में रखे, रखे आवेशों के बीच, निर्वात या हवा में रखे आवेशों के बीच, है ना, आवेशों के बीच लगने वाला बल, है ना, लगने वाला बल तथा, तथा माध्यम में रखे, माध्यम में तथा माध्यम में रखे, माध्यम में रखे आवेशों के बीच, माध्यम में रखे आवेशों के बीच लगने वाला बल, है कि नहीं, लगने वाला बल के अनुपात को, बल के अनुपात को, लगने वाला बल के अनुपात को क्या कहा जाता है, माध्यम का, माध्यम का सापेक्ष, माध्यम का सापेक्ष विद्युतशीलता कहते हैं, माध्यम का सापेक्ष विद्युतशीलता कहते हैं, माध्यम का सापेक्ष विद्युतशीलता कहते हैं बच्चों। बात समझ में आ गया। आप इसको ऐसे भी परिभाषित कर सकते हैं। हम लोगों ने अभी क्या लिखा कि एक्साइलम बराबर एक्साइलम नॉट एक्साइलम आर, ऐसे भी लिखा। तो डेट्स इंप्लाइज एक्साइलम आर बराबर कितना हो जाएगा, तो एक्साइलम बटा इसको कहेंगे एक्साइलम नॉट. तो आप लोग ऐसे भी कह सकते हैं। ये क्या है, इसको कहते हैं माध्यम का निरपेक्ष विद्युतशीलता, और ये हवा तथा निर्वात का निरपेक्ष विद्युतशीलता का अनुपात है। तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, देखिए माध्यम, माध्यम का निरपेक्ष, ठीक है ना, माध्यम का निरपेक्ष विद्युतशीलता, माध्यम का निरपेक्ष विद्युतशीलता शीलता तथा है ना निर्वात या हवा का, निर्वात या हवा का निरपेक्ष विद्युतशीलता, निर्वात या हवा का निरपेक्ष विद्युतशीलता है कि नहीं, विद्युतशीलता के अनुपात को, विद्युतशीलता के अनुपात को है कि नहीं, अनुपात को माध्यम का सापेक्ष विद्युतशीलता कहा जाता है, माध्यम का सापेक्ष विद्युतशीलता कहते हैं, सापेक्ष विद्युतशीलता कहते हैं, विद्युतशीलता कहते हैं। बात समझ में आ गया होगा बच्चों आप लोगों को अच्छी तरह से, है कि नहीं। तो यहाँ पर मैंने लिखा है निरपेक्ष विद्युतशीलता की परिभाषा। तो निरपेक्ष विद्युतशीलता मतलब क्या होता है कि इसकी तुलना किसी के साथ नहीं की जा सकती है, उसी को कहते हैं माध्यम का मतलब एब्सोल्यूट वैल्यू, है कि नहीं। बात समझ में आ गया है ना। विद्युतशीलता की परिभाषा को हम लोग क्या कहते हैं, पर, पर, परमिटिविटी कहा जाता है, इसको कहा जाता है एब्सोल्यूट परमिटिविटी, मतलब माध्यम की निरपेक्ष विद्युतशीलता। और एक्साइलम नॉट को हम लोग क्या कहते हैं, माध्यम का निर्वात या माध्यम का निरपेक्ष विद्युतशीलता हम लोग कहा जाता है एक्साइलम नॉट को। और एक्साइलम आर को सापेक्ष विद्युतशीलता कहा जाता है। तो टर्म में आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होना है बच्चों, ठीक है, इसको अच्छी तरह से समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं बच्चों नेक्स्ट पेज में। अब यहाँ पर एक बात आप लोग समझने का प्रयास करेंगे बच्चों, क्या होता है कि आप लोग जानते हैं कि एक्साइलम नॉट है कि नहीं, एक्साइलम नॉट जिसको हम लोग क्या कहते हैं, कि इसको कहते हैं हवा या निर्वात, हवा या निर्वात, ठीक है ना, हवा या निर्वात का निरपेक्ष विद्युतशीलता, हवा या निर्वात का निरपेक्ष विद्युतशीलता कहा जाता है, निरपेक्ष विद्युतशीलता कहते हैं, ठीक है ना। तो इसका मात्रक क्या होता है, है कि नहीं, इसका मात्रक, तो इसका मात्रक एसआई मात्रक पद्धति में, है कि नहीं, एसआई मात्रक पद्धति में अभी तो मैंने बताया इसका मात्रक क्या होता है, एक्साइलम नॉट का जो वैल्यू होता है उसका मात्रक क्या होता है, तो इसका मात्रक होता है कुलम्ब स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर, एसआई मात्रक पद्धति में, ठीक है ना। लेकिन आप कहिएगा कि सीजीएस पद्धति में इसका मात्रक क्या होता है, ठीक है ना, सीजीएस पद्धति में इसका मात्रक कुलम का क्या हो जाएगा, स्टेट कुलम, जिसको हम लोग कहते हैं स्टेट कुलम, एस सी से इंडिकेट किया जाता है। तो स्टेट कुलम स्क्वायर है कि नहीं, स्टेट कुलम स्क्वायर प्रति न्यूटन के बदले डाइन का प्रयोग होगा, डाइन और मीटर के बदले क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर का। तो एसआई मात्रक पद्धति में इसका मात्रक होता है कुलम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर, वहीं सीजीएस पद्धति में इसका मात्रक होता है स्टेट कुलम स्क्वायर प्रति डाइन सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। आप कहिएगा बीमा इसका क्या होता है, तो इसकी बीमा हम लोग यहाँ पर लिखेंगे। तो आप लोग जानते हैं कि आवेश की बीमा एटी होती है, तो एटी का स्क्वायर, बल की बीमा होती है M L T minus two, क्या होता है, M L T minus two, और मीटर मतलब दूरी की बीमा होती है एल स्क्वायर। तो सारे टर्म को यदि हम लोग ऊपर ले जाएंगे तो हमको पता चल जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए ए स्क्वायर, यहाँ पर देखिए टी का वैल्यू, टी को भी ऊपर ले जाएंगे, ये माइनस टू है तो टी को ऊपर ले जाएंगे तो यहाँ टी टू दी पावर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी टी का ऊपर पावर टू है यहाँ पर। तो ये भी टू को ले जाएंगे तो टी टू दी पावर यहाँ पर हो जाएगा फोर, एम को ऊपर ले जाएंगे तो M to the power minus one हो जाएगा, और एल देखिए एल स्क्वायर यहाँ पर है और एल यहाँ पर है, तो कुल मिलाकर कितना हो गया L to the power minus three. तो ये इसकी बीमा होती है, इसका डायमेंशन होता है, ठीक है। और एक बात यहाँ पर जो, जो बीमा और मात्रक, और एक बात है कि एक्साइलम आर, एक्साइलम आर एक मात्रकहीन भौतिक राशि है, इसका कोई भी मात्रक नहीं होती है। यह क्या होता है, एक मात्रकहीन भौतिक राशि है, ये एक मात्रकहीन भौतिक राशि है, मात्रकहीन भौतिक राशि है, इसका कोई ना मात्रक होता है ना बीमा होता है। और आप कहिएगा कि एक्साइलम का बीमा, तो एक्साइलम की बीमा वही होती है जो एक्साइलम नॉट की होती है, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पर एक बात इसी को कहते हैं कुलम्ब के नियम का सदिशीय रूप कहा जाता है। तो ये बातें आप लोगों को समझ में आ गई होगी बच्चों, ठीक है ना। लेकिन एक बात और समझिएगा कि एक्सा, इसकी जी एक और बीमा होती है, एक्साइलम नॉट का एक और मात्रक होता है जिसको हम लोग फेराड मीटर भी कहा जाता है। अन्य मात्रक इसका क्या होता है, यहाँ पे भी लिख देते हैं कि अन्य मात्रक जो होता है उसको हम लोग फेराड मीटर कहा जाता है, फेराड प्रति मीटर, जिसका ज़्यादा प्रचलन नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोगों को याद रखना होगा कि इसका मात्रक फेराड मीटर भी होता है। एक बात यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है ना, तो यही आप लोगों को समझना है बच्चों। तो एक बात यहाँ समझने, समझने का प्रयास करिए कि कुलम्ब के नियम का सदिशीय रूप क्या होता है। देखिए कुलम्ब के नियम का, कुलम्ब के नियम का सदिशीय रूप, कुलम्ब के नियम का सदिशीय रूप क्या होता है, इस बात को अच्छी तरह से समझने का प्रयास करेंगे आप लोग। कुलम्ब के नियम का सदिशीय रूप, मान लेते हैं कि कोई एक तल है, एक तल यहाँ पर बना हुआ है, इसको हम लोग एक्स एक्सिस कहते हैं, इसको हम लोग वाई एक्सिस कहते हैं, है कि नहीं, एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस है। यहाँ पर दो आवेश रखा गया है, ठीक है ना, एक आवेश क्या है क्यू वन है और एक आवेश यहाँ पर क्यू टू है। इस आवेश का जो स्थिति सदिश है उसको हम लोग कितना मान लेते हैं, आर वन vector है, ठीक है ना, और ये जो आवेश है इसकी स्थिति सदिश कितनी है, तो आर टू vector है, है ना। तो दोनों ही आवेश एक दूसरे पर देखिए बच्चों बल लगाएगा, दोनों ही आवेश एक दूसरे पर बल लगाता है। इसको थोड़ा सा हम आगे भी बढ़ा देते हैं इस तरह करके, इस तरह करके बल लगा देते हैं, तो दोनों ही आवेश एक दूसरे को बल लगाएगा, मतलब Q2 आवेश के कारण जो होता है Q1 पर बल, है कि नहीं, ये Q1 है, Q2 आवेश Q1 पर भी बल लगाएगा और Q1 आवेश भी Q2 पर बल लगाता है, समझे ना। हमने क्या कहा कि Q2 आवेश Q1 पर बल लगाएगा, तो इसको हम लोग इंडिकेट करते हैं एफ वन टू vector से। वन टू का मतलब हो गया कि Q1 आवेश पर बल Q2 के कारण। अब ये भी बल जो होगा एफ टू वन हो जाएगा, क्यों हो जाएगा कि टू पर बल वन आवेश के कारण। तो अब इस बल की दिशा भी आप दे सकते हैं, तो आर वन टू कैप हो जाएगा इसकी दिशा, इस बल की भी दिशा कितनी हो जाएगी, are to one इसकी दिशा हो जाएगी। तो अब दोनों के बीच की दूरी कितनी होगी, बात समझे, दोनों के बीच की दूरी। तो अब यदि हम इस बल का यदि हम लेते हैं यहाँ से, इसको हम लोग यदि ये लेते हैं, ठीक है, मतलब बल यदि कौन सा बल एफ टू वन का यदि हम लोग डायरेक्शन लेते हैं तो ये बल कितना हो जाएगा, आप देख पा रहे हैं कि आर ये टू की दिशा इधर है, इसकी दिशा इधर है, इसकी दिशा इधर होगी। तो आप लोग जानते हैं कि चक्रीय नियम से जो होती है हम सदिश को परिभाषित कर सकते हैं। तो ये जो आपका दोनों के बीच में जो बल होगा वो कितना होगा, ये दोनों का प्लस हो जाएगा, इसका माइनस हो जाएगा। इसका मतलब है इस बल की दिशा कितना हो जाएगा, R two vector minus sorry R one vector minus R two vector. तो अब इसकी दिशा किधर होगी, इस बल का यदि हम लोग ले लेंगे तो इस बल की दिशा हो जाएगा R two minus R one. तो दोनों को लिखने की तरीका होती है बच्चों, क्या तरीका होता है, बल टू के कारण है तो इसी को हम लोग लिखते हैं आर वन टू vector लिखाते हैं। इसी को हम लोग क्या लिखते हैं, टू वन है, तो टू पर बल वन के कारण है तो इसी के कारण इसको भी लिखते हैं आर टू वन कैप लिखते हैं, ठीक है। तो दोनों ही आप ये नहीं समझिएगा कि दोनों अलग अलग राशि है, दोनों एक ही राशि है, ठीक है, दोनों एक ही राशि है, बस इसकी क्या है दिशा अलग होने की वजह से दोनों का सूचक अलग अलग हो गया, नोटेशन दोनों का अलग अलग है। बात समझ में आ गया। तो यहीं पर थोड़ी सी बात को हम यहाँ पे लिख देते हैं कि माना किसी एक्स वाई तल पर, देखिए किसी एक्स वाई तल पर, एक्स वाई तल पर दो आवेश, एक्स वाई तल पर दो आवेश Q1 तथा Q2 रखा गया है, Q1 तथा Q2 रखा गया है, Q1 तथा Q2 आवेश रखा गया है। दोनों का स्थिति सदिश क्रमशः, दोनों का स्थिति सदिश, यहाँ देखिए दोनों का स्थिति सदिश, दोनों का स्थिति सदिश क्रमशः R1 तथा R2 है। दोनों का स्थिति सदिश क्रमशः R1 vector तथा R2 vector है। अब देखिए, अब यहाँ लिखेंगे कि Q2 आवेश के कारण, Q2 आवेश के कारण, Q2 आवेश के कारण Q1 पर बल, Q2 आवेश के कारण Q1 पर बल कितना हम लोग दिए एफ वन टू, तथा, तथा दिशा, इस बल की दिशा क्या देंगे, तथा इस बल की दिशा हो जाएगा आर वन टू vector. इसी प्रकार देखिए यहाँ पर, इसी प्रकार, इसी प्रकार Q1 आवेश के कारण, Q1 आवेश के कारण है ना, Q2 पर बल, Q2 पर बल कितना हो जाएगा एफ टू वन vector, तथा दिशा क्या हो जाएगी, तथा दिशा कितना हो जाएगा आर टू वन यहाँ पर हो जाएगा vector, है कि नहीं। तो कुलम्ब के नियम से हम लोग यहाँ पे दे सकते हैं, देखिए कुलम्ब के नियम से, कुलम्ब के नियम से, कुलम्ब के नियम से एफ वन टू बराबर हम लोग क्या लिखेंगे, तो बस वही लिखेंगे one by four pi epsilon naught Q one into Q two by, है कि नहीं। तो इसकी देखिए इधर हम हम क्या है वन टू ले रहे हैं तो हम लोग आर वन टू का प्रयोग करना पड़ेगा, तो यहाँ लिखेंगे आर वन टू, यहाँ vector का यहाँ पर हो जाएगा स्क्वायर। यहाँ पर हम लोग क्या दिए हैं, देखिए vector दिए हैं, तो हम लोग तो vector बराबर जो होता है सदिश गुना परिमाण, ठीक है ना। तो परिमाण कैसे देंगे आर वन टू, यहाँ पर हो गया कैप।
तो ये बात आप लोगों को समझ में आ गया होगा बच्चों कि ये सदिश यहाँ पर सिंबल दिया गया, तो सदिश बराबर क्या होता है, परिमाण गुना दिशा होता है, ठीक है। एक सदिश बराबर क्या होता है, परिमाण, परिमाण को हम लोग मॉड से इंडिकेट करते हैं, और ये दिशा क्या हो जाता है, आर कैप। तो आप यहाँ पर मॉड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये मॉड, ठीक है ना, क्योंकि ऊपर जितना भी आवेश जो होता है वो कौन सा राशि है, अदिश राशि है, एप्सिलॉन not भी अदिश राशि है, सिर्फ सदिश यहाँ पर दूरी ही है, है ना। तो ये सदिश हो गया और ये हो गया परिमाण, बात समझ में आ गई। तो इसको हम लोग चेंजिंग यहाँ पर ला सकते हैं। तो सदिश की परिभाषा से यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं, देखिए सदिश की परिभाषा से, देखिए सदिश की परिभाषा से, सदिश की परिभाषा से, सदिश का परिभाषा क्या होता है, R one two vector is equal to mod R one two, और यहाँ पर क्या होगा, इसके अंदर भी सदिश दे सकते हैं, और फिर क्या उतना हो जाएगा, आर वन टू कैप। तो हम लोग आर वन टू कैप का वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे। R one two cap is equal to कितना होता है, आप देख पा रहे हैं R one two vector by mod R one two. अब ये मान को यहाँ पर हम लोग रख देंगे मॉड के जगह पर, सॉरी कैप के जगह पर। तो यहाँ लिखेंगे यह मान ऊपर के समीकरण में रखने पर, है ना, यह मान ऊपर के समीकरण में रखने पर, ऊपर के समीकरण में रखने पर, यह मान ऊपर के समीकरण में रखेंगे तो हमको क्या प्राप्त हो जाएगा, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो F one two vector is equal to one by four pi epsilon naught Q one into Q two by mod R one two, है ना, mod R one two square हो गया। कैप के जगह में हम यहाँ पे रखेंगे वैल्यू, तो R one two vector by mod R one two हो जाएगा। ये दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो बच्चों तो क्या मिलेगा, R one two vector is equal to one by four pi epsilon naught Q one into Q two by mod R one two vector का यहाँ पर क्यूब हो जाएगा और यहाँ आर वन टू हो जाएगा। बात समझ में आ गया। लेकिन आप लोग एक बात यहाँ पे समझिए कि मॉड आर वन टू और यहाँ मॉड आर टू वन, ये सभी इसको यदि आर मान लिया जाए आर vector, तो कोई गलती नहीं होगा, क्योंकि ये सब परिमाण में आपस में बराबर है, क्योंकि दूरी जो होती है वो बदल नहीं सकती है। आप लोगों को पहले बताएँ कि क्यू वन से क्यू टू की दूरी हम आप यदि आर मान लेते हैं या आर vector मान लेते हैं तो ये दूरी जो होती है वो आर, आर वन टू कहिए चाहे are to one कहिए, दोनों आपस में बराबर होता है। सिर्फ नोटेशन में परिवर्तन आया है क्योंकि वो दिशा में परिवर्तन है, अदल, क्योंकि एफ टू वन की दिशा ऊपर है और एफ, एफ वन टू की दिशा ऊपर है और एफ टू वन की दिशा नीचे है, इसीलिए इसका नोटेशन में चेंजिंग आया है। बात समझ में आ गया।
लेकिन परिमाण में ये आपस में बराबर होते हैं, कोई दिक्कत नहीं है बच्चों इसमें। अब यहाँ पे देखिए इसी प्रकार हम, है ना, इसी प्रकार एफ टू वन को भी लिख सकते हैं। F two one is equal to कितना हो जाएगा, तो F two one vector is equal to हो जाएगा one by four pi epsilon naught Q one into Q two by यहाँ हो जाएगा are to one, है ना, क्योंकि वन टू था, यहाँ पर टू वन का इस्तेमाल किया तो यहाँ पर भी क्यूब आ जाएगा, यहाँ पर कितना हो जाएगा are to one vector. अब दोनों ही vector जो है, ये दोनों ही vector क्या है, एक दूसरे से विपरीत है, तो यदि इसको उल-, उलट दिया जाए तो ये vector हमको प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे सदिश के नियम से, देखिए सदिश के नियम से, ठीक है ना, सदिश के नियम से। ऐसे भी आप कह सकते हैं कि ये दोनों जो समीकरण आपका प्राप्त हुआ, ये समीकरण और ये समीकरण, ये ही दोनों समीकरण जो होता है कुलम्ब का सदिशीय रूप है। यहाँ पे लिख देते हैं इसे कुलम्ब के नियम का सदिशीय रूप कहते हैं, इसे कुलम्ब के नियम का, इसे कुलम्ब के नियम का सदिशीय रूप कहा जाता है, ठीक है, इसे कुलम्ब के नियम का सदिशीय रूप कहा जाता है, सदिशीय रूप कहा जाता है। अब यहाँ पर इसको पूरा करते हैं। देखिए सदिश के नियम से आर वन टू जो होता है, बात समझें, ठीक, इसको यदि हम लोग लिखना चाहेंगे तो इसका यह अपोजिट होता है। Are to one को यदि हम लोग लिखना चाहेंगे या टू वन को यदि ही लिखना चाहेंगे तो यहाँ पर माइनस लगा करके are to one vector हम लिख सकते हैं, क्योंकि दोनों जस्ट एक दूसरे के अपोजिट है, आप लोग जानते ही हैं, क्योंकि ये एक ऊपर वाला कौन सा है, कौन सा है आर वन टू vector है, और नीचे वाला कौन सा है are to one vector. तो देख रहे हैं दोनों अपोजिट है, तो दोनों को एक ही दिशा में ला-, लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को माइनस का साइन का प्रयोग करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि इसको समीकरण नंबर एक मान लीजिए, समीकरण नंबर दो के समीकरण एक में हम ये मान यहाँ रख देंगे। देखिए समीकरण एक से, समीकरण एक से, तो समीकरण एक से क्या हो जाएगा, F one two vector is equal to one by four pi epsilon naught Q one into Q two by R one two, है कि नहीं, vector का क्यूब, और आर वन टू के जगह में हम क्या रख देंगे, देखिए माइनस का प्रयोग करेंगे, minus R two one vector हो गया। तो ये माइनस को हम पहले भी ला सकते हैं, तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा one by four pi epsilon naught Q one into Q two by R one two vector का यहाँ पर हो गया क्यूब, तो यहाँ पे फ्री हो जाएगा are to one vector. तो ये जो आप देख पा रहे हैं ये क्या है, समीकरण दो नंबर है। तो समीकरण दो के बदले इसके जगह में हम क्या रख सकते हैं, एफ टू वन रख सकते हैं। तो यहाँ पर हो गया F one two vector is equal to, इसके जगह में हम क्या रखेंगे बच्चों, ये क्या है समीकरण नंबर दो, देखिए आप अच्छी तरह से, तो इसके बदले हम लोग एफ टू वन का प्रयोग करेंगे, माइनस हो गया, माइनस का माइनस लिख दिए और इसके जगह में एफ टू वन का प्रयोग करेंगे। अब आप ये बता सकते हैं ये क्या है, ये न्यूटन के गति का तृतीय नियम है, ये न्यूटन के गति का, न्यूटन के गति का तृतीय नियम है, ठीक है, ये न्यूटन के गति का तृतीय नियम है। तो इससे आपको क्या पता चला, इससे पता चलता है कि कुलम्ब का नियम न्यूटन के गति के तृतीय नियम का पालन करता है, दैट मीन्स क्रिया और प्रतिक्रिया वाला बल है, ठीक है ना। तो इसको क्या कहते हैं, देखिए न्यूटन के या कुलम्ब का नियम, देखिए कुलम्ब का नियम, ठीक है ना, कुलम्ब का नियम न्यूटन के गति के तृतीय नियम, न्यूटन के गति का, न्यूटन के गति का तृतीय नियम, न्यूटन के गति के तृतीय नियम का पालन करता है, न्यूटन के गति के तृतीय नियम का पालन करता है बच्चों। बात समझ में आ गया है कि नहीं। तो आज मेरा वीडियो इतना ही रहेगा बच्चों, आप लोग अच्छी तरह से वीडियो को देखें और इसे समझने का प्रयास करें कि कुलम्ब का नियम किसे कहते हैं, है कि नहीं, इसका सदिशीय रूप क्या होता है, है कि नहीं। तो बच्चों आज इतना ही रहेगा, कल हम आप लोगों के साथ मुलाकात करेंगे पुनः न्यूटन के, अ, क्या बोलते हैं सदिशीय रूप से ही शुरुआत करेंगे, जिसको हम लोग थ्री डायमेंशन में देखेंगे, है कि नहीं, त्रिविमीय निकाय में देखेंगे कुलम्ब के नियम का सदिशीय रूप क्या होता है, और साथ ही साथ और भी बहुत तरह की बातें हम लोग इसमें से जानेंगे। तो आज आप लोग ब-, वीडियो को अच्छी तरह से देखकर सीखने का प्रयास करें ताकि आगे आने वाले टॉपिक्स में आप लोगों को कभी कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। अब आप लोग यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे बच्चों कि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है, इसे समझना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो ठीक है बच्चों, आप लोग हंसते रहें, खेलते रहें, मुस्कुराते रहें और इसी प्रकार हमारे वीडियो को देखते रहें। आज आप लोगों ने जो वीडियो देखा बच्चों, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लॉट्स of thanks. जय हिंद।